गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं आपकी Worksheet 65 विषय विज्ञान कक्षा 10, हमारी डेट 10 दिसंबर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की वर्कशीट में हम पढ़ेंगे जीव जनन कैसे करते हैं, कैसे है जो जीव किसी को जन्म देता है। जैसे हम लोग हैं, हमारे पेरेंट्स हैं, हमारे माता पिता हैं, उन्होंने हमें जन्म दिया है, या फिर जो बाकी जीव जंतु हैं, पेड़ पौधे हैं, या फिर ये हमारे जो एनिमल्स हैं, पशु हैं, ये भी इन सब के बारे में हम इस पूरे पार्ट में पढ़ेंगे। तो देखो, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि किसी जीव को जीवित रहने के लिए जनन आवश्यक नहीं है, हमें जीने के लिए जनन ज़रूरी नहीं है। किसी चीज, मान लीजिए कि अगर हमारे पेरेंट्स या फिर हम अगर किसी बच्चे को जन्म ना दें, क्या हमारा जीवन खत्म हो जाएगा? नहीं, जीने के लिए ज़रूरी नहीं है। वो अनिवार्य इसलिए है क्योंकि क्या हो जाएगा, उससे हमारा अस्तित्व बना रहेगा। ठीक है, किसी स्पीशीज़ को अपना अस्तित्व बनाए रखने के लिए जनन अनिवार्य है, क्योंकि अगर हम जन्म ही नहीं देंगे किसी को तो धीरे धीरे क्या होगा, मनुष्य तो खत्म हो जाएगी, हमारी प्रजाति खत्म हो जाएगी। स्पीशीज़ क्या होती है, प्रजाति होती है। ठीक है, अब देखो, क्या जीव पूर्णतः अपनी प्रतिकृति का सर्जन करते हैं? ये देखो, सबसे पहले जो जीव का आकार है उसकी आकृति है समान होने के कारण ही वे सदृश प्रतीत होते हैं, एक जैसे दिखाई देते हैं। ठीक है, क्योंकि जो हमारा आकार है, हमारी बनावट है, दिखने में अलग होते हैं, मतलब हाथ पैर मुंह सब अब हमारे अंदर और पशु के अंदर अंदर आप आसानी से अंतर पहचान सकते हो, क्योंकि उनकी बनावट अलग है, उनका आकार, उनकी आकृति अलग है और हमारी अलग है। तो यदि शरीर के डिज़ाइन समान है, एक जैसे हैं अगर शरीर के डिज़ाइन, तो इन डिज़ाइनों के ब्लूप्रिंट समान होने चाहिए, है ना। अगर हमारे डिज़ाइन सेम है, ब्लूप्रिंट देखो जैसे पेपर का होता है कि भाई ऐसे ऐसे वन मार्क्स के इतने क्वेश्चन आएंगे, टू मार्क्स के इतने क्वेश्चन आएंगे, तो पूरा एक ब्लूप्रिंट तैयार कर देते हैं कि इस तरह का आपका एग्जाम का जो स्ट्रक्चर होगा इस तरीके से होगा। तो इसी तरीके से जो हमारा शरीर है उसका भी एक ब्लूप्रिंट होता है, तो उनका जो डिज़ाइन है, जो ब्लूप्रिंट है, वो एक जैसा होना चाहिए। इससे सबसे दुनिया इस बुनियादी स्तर पर प्रजनन में शरीर के डिज़ाइन के ब्लूप्रिंट की प्रतियां बनाना शामिल होगा। उसके बाद है कोशिका के केंद्रक में पाए जाने वाले गुणसूत्रों के डीएनए, डीएनए क्या होता है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल। तो कोशिका में जो हमारे सेल होते हैं, कोशिका होती है हमारी, उसमें जो केंद्र होता है, केंद्र में पाए जाते हैं गुणसूत्र, आपने पत, आपको पता भी होगा तेईस गुणसूत्र होते हैं। तो तेईस जो ये गुणसूत्र होते हैं कोशिका के केंद्र के अंदर, उसके अणुओं में अनुवांशिक गुणों का संदेश होता है जो जनक से संतति पीढ़ी में जाता है। जो हमारा डीएनए होता है उसके मदद से क्या होता है, हमारे अंदर हमारे जो पेरेंट्स हैं, जो हमारी पीढ़ी है, पिछली पीढ़ी है, उसमें से अगली पीढ़ी तक जो गुण है वो जाते हैं। कोशिका के केंद्र के डीएनए में प्रोटीन संश्लेषण हेतु सूचना निहित होती है। आपसे ये प्रश्न भी पूछा जाएगा, प्रोटीन संश्लेषण कहाँ पर होता है, डीएनए की मदद से होता है। ठीक है, इस संदेश के भिन्न होने की अवस्था में बनने वाले प्रोटीन भी भिन्न होंगी। देखो जो हमारा डीएनए है, डीएनए आपको पता है उसकी मदद से ही जो गुण है हमारी जो पुरानी पीढ़ी है उससे अगली पीढ़ी में जाते हैं। तो डीएनए में कभी-कभी कुछ भिन्नताएं भी होती हैं, कुछ अलग-अलग कुछ चीज़ें अलग भी होती हैं।
तो ये जो चीज़ें भिन्न होती हैं, ये भिन्न होने के कारण ही क्या होता है, ये जैव विकास का आधार होता है, मतलब बदलाव होता रहता है। एक उदाहरण से देखो मैं आपको ये चीज़ समझाती हूँ। पहले जो जिराफ है, जिराफ की जैसे आपने देखी होगी बहुत लंबी गर्दन होती है। अभी बना देती हूँ, गंदा सा बना रही हूँ, ठीक है, ड्राइंग तो इतनी अच्छी नहीं है मेरी। ये मान लीजिए जिराफ है आपका, ठीक है, इसकी चार टांगे बना लो, ये जिराफ है आपका। तो जो ये जिराफ है, इस जिराफ की पहले इतनी लंबी गर्दन नहीं होती थी। पहले जो ये पेड़ है, इसने क्या किया, अपनी पेड़ों पे से पत्ते खाने के लिए, अपना पेट भरने के लिए इसने अपनी गर्दन को ऐसे ऊंचा खींच खींच के धीरे धीरे वो क्या होगी, थोड़ी सी लंबी हुई, फिर और लंबी हुई, फिर ऐसे होते होते क्या हुई, बहुत लंबी वो धीरे धीरे हुई, एक ही बार में इतनी लंबी नहीं होगी। आपको देख, आपको फ़र्क भी नहीं पता लगेगा कि कब है जो ये चीज़ें, ये बदलाव हो जाते हैं। तो इसी तरीके से क्या होता है कि जो चीज़ें, जो आधार है जैव विकास का, बदलाव है वो होता रहता है किसके हिसाब से, जिस तरीके से उनका रहना है, जो जिस इन्वायरमेंट में वो रह रहे हैं, उसके हिसाब से क्या हो जाता है, कुछ बदलाव होते रहते हैं। जैसे एक और एग्जांपल से मैं आपको समझाती हूँ उदाहरण से। पहले हम बोलते हैं कि भाई जो मनुष्य है वो पहले बंदर था, तो क्या हुआ, धीरे धीरे करके हमने क्या किया, हमने सीधा, पहले हम बंदर की तरह ही थे बिल्कुल, अपने हाथ जो पैर हैं वो बंदर की तरह ही हम चलते थे। उसके बाद धीरे धीरे हमने क्या किया, सीधा खड़ा होना शुरू किया, ठीक है। तो ये क्या धीरे धीरे हुआ, एक ही बार से ये तो नहीं है पहले आप बंदर थे और सीधा इंसान बन गए। तो कुछ कुछ चीज़ें ना बदलती रही, किसके हिसाब से, वक्त के हिसाब से कुछ चीज़ें बदलती रही, जिन जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत थी। तो ठीक है, तो जैव की जो प्रति, प्रतिकृति है बनाने की प्रक्रिया में कुछ विभिन्नता आती है जो जैव विकास का आधार है, ठीक है। संतति कोशिकाएं समान होते हुए भी किसी न किसी रूप में एक दूसरे से भिन्न होती हैं। जनन में होने वाली यह विभिन्नताएं जैव विकास का आधार है। यही चीज़ दोबारा से यहाँ रिपीट होकर लिखिए, कोई बात नहीं। उसके बाद देखो, उसके बाद है जनन क्या होता है। देखो, वह जैव प्रक्रिया जो यह सुनिश्चित करता है कि पौधे या जंतु पृथ्वी से लुप्त नहीं होंगे, खत्म नहीं होंगे, क्योंकि प्रजनन एक ऐसी प्रक्रिया, ये प्रजनन जनन ही है, ठीक है, तो ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक जीव अपने जैसे एक नए जीव का निर्माण करता है। देखो, जो पृथ्वी, अगर हम जन्म देना ही बंद कर देंगे, जनन होगा ही नहीं, तो मनुष्य है उसका अंत तो निश्चय है, है ना, वो तो खत्म हो जाएगा एक दिन। क्योंकि अगर जन्म नहीं होंगे और जो पहले जो लोग हैं, मनुष्य हैं, वो तो बूढ़े हो गए, सबकी मृत्यु होनी ही है, तो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, हमारी प्रजाति खत्म हो जाएगी। तो ये सुनिश्चित किस चीज़ से होता है कि हमारी प्रजाति खत्म नहीं होगी, पृथ्वी पर जो पौधे हैं, जीव जंतु खत्म नहीं होंगे, वो इसी से हम निश्चित कर सकते हैं कि वो जनन के कारण ही खत्म नहीं होंगे, क्योंकि जनन तो होता ही रहेगा, जिसके कारण जो पृथ्वी है उस पर हमारी जो स्पीसीज है, जो जाति है हमारी, उसका अस्तित्व बना रहेगा। तो ये दो प्रकार के होते हैं जो जनन होते हैं, एक होता है अलैंगिक और एक होता है लैंगिक। अलैंगिक और लैंगिक में क्या फ़र्क है? अलैंगिक होता है जब केवल एक जनक ही संतति को उत्पन्न करते हैं, ठीक है। कहने का मतलब है, देखो जो हमारे पेरेंट्स होते हैं, हमारे माता पिता दो होते हैं, तो वो दो जनकों से क्या करते हैं, हमें हम उत्पन्न करते हैं, हमारी संतति होती है, ठीक है। दो जनकों से संतति उत्पन्न होती है, लेकिन ये तो होते हैं लैंगिक जनन, ठीक है, जो हमारे मनुष्य के अंदर होता है लैंगिक जनन। लेकिन ऐसे भी होते हैं बहुत सारे जीव जंतु जो केवल एक खुद से ही संतति को उत्पन्न कर सकते हैं, तो वो होते हैं अलैंगिक जनन, ठीक है। जो अलैंगिक जनन होते हैं उसके अंदर डीएनए का संयुगम नहीं होता, मतलब संयुगम क्या होता है, संयोग मिलकर जो बनता है आपस में, एक ही जनक होता है तो संयोग किसके साथ होगा, है ना, तो डीएनए का संयुगम इसमें नहीं होता। लेकिन लैंगिक जनन में युग्मकों के संग संयुग्मन से डीएनए का संयुग्मन होता है, ठीक है। इससे क्या होगा कि दो आपस में दो जनक है तो इनमें आपस में संगम होता है, ठीक है। जो उनके युग्मकों की संगम मत कहने का मतलब है, देखो जो कोशिकाएं होती हैं हमारे जनन के लिए वो अलग होती हैं, तो दो जनकों में यहाँ पे दो कोशिकाएं होती हैं, एक क्या होती है, दो, जैसे एक लड़का है एक लड़की है, ठीक है, माता पिता है, तो एक माता और एक पिता के दोनों के युग्मों के संयोग को क्या होता है, वो आपस में मिल जाते हैं, संयुग्म होता है, जिससे क्या होता है हमारा जो एक कोशिका बनती है जिससे हमारी संतति की उत्पन्न होती है। अब देखो उत, जो उत्पन्न संतति है लगभग जनक के समान होती है। अलैंगिक में क्या होता है, बिल्कुल मतलब 90% बिल्कुल उसी जैसी होती है जिसने उसको जन्म दिया है। जैसे एक जन्म होता है, जैसे पेड़ है, क्या आप पेड़ पौधे को पहचान सकते हो? पेड़ पौधे सारे एक जैसे होते हैं, आपको फर्क नहीं पता लगता ज़्यादा। तो इसमें क्या होता है, जो एक जैसे होते हैं बिल्कुल एक जैसे होते हैं दिखने में, थोड़ा बहुत ही फर्क होता है। लेकिन लैंगिक जन्म में क्या होता है, उत्पन्न संतति संतति जनकों से विभिन्न होते हैं, ठीक है, क्योंकि हम क्या है, हमारा बॉडी डिज़ाइन सेम है, जो हमारी शरीर है उसका डिज़ाइन सेम है बिल्कुल, जैसे हाथ पैर मनुष्य है तो ऑब्वियसली वही रहेगा, लेकिन हमारी शक्ल क्या बिल्कुल सेम अपने माता पिता पे उनकी झलक आती है, उन जैसी है, कुछ कुछ चीज़ें उनके जो गुण हैं लक्षण है हमारे अंदर आ जाते हैं, लेकिन क्या बिल्कुल सेम की सेम टू सेम शक्ल होती है हमारी? नहीं ना। तो हमारे अंदर क्या होता है, विभिन्नता होती है, ठीक है, उत्पन्न संतति जनकों से विभिन्न होते हैं। तो ये हो गए अलैंगिक और लैंगिक। अब देखो उसके बाद है विभिन्नता का महत्व। मैंने बोला था कि जो डीएनए है ना, इसमें विभिन्नता होती रहती है कुछ, जिस जो क्या है जैव विकास का आधार है। तो ये विभिन्नता क्यों ज़रूरी है? एक तो जैव विकास के लिए ज़रूरी है, यही बात हो गई। तो इसको हम डिटेल में पढ़ते हैं इसको कि क्यों जो ये होता है जैव विकास है, ऐसा क्यों होता है कि भाई ये ज़रूरी है। देखो, अपनी जनन क्षमता का उपयोग कर जीवों की समष्टि परितंत्र में स्थान अथवा निकेत ग्रहण करते हैं। देखो क्या होता है, अलग-अलग जो हमारी जितने भी जीव जंतु हैं, पौधे हैं या हम मनुष्य हैं, तो सबका जनन करने की जो प्रक्रिया होती है उसका एक अलग इन्वायरमेंट, सबको अलग-अलग वो चाहिए कि भाई उसकी जो जहाँ वो, जैसे आपने देखा होगा उदाहरण से मैं आपको समझाती हूँ, कुछ जीव ऐसे हैं कि जो मिट्टी के अंदर अपना जनन करते हैं, ठीक है, कुछ जीव ऐसे हैं जिनको बहुत ज़्यादा गर्मी चाहिए होती है, कुछ जीव ऐसे हैं जिनको बहुत ज़्यादा ठंड चाहिए होती है। तो अपने हिसाब से क्या होती है, अलग-अलग प्रजातियों की अपनी अलग-अलग क्या होती हैं, क्षमताएं होती हैं जिसके अंदर वो जनन कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद जनन के दौरान डीएनए प्रतिकृति का अविरोध जीव की शारीरिक संरचना एवं डिजाइन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। ये आपको ध्यान रखना है, जो डीएनए प्रतिकृति है ये क्यों आवश्यक है, क्योंकि जो हमारे शरीर का डिज़ाइन है, संरचना, जो बनावट है हमारे शरीर की, उसके लिए बहुत ज़रूरी है, जो उसे विशिष्ट निकेत के योग्य बनाती है। मतलब जो हमें जिस तरीके से, जिस तरह के वह, वह उसमें हम रह, रहते हैं, या जिस और आदत है हमें जहाँ रहने की, या जो हमारी बॉडी को जिस हिसाब से ढलना चाहिए, ये सारी चीज़ें उसके लिए बहुत ज़रूरी है। अतः किसी प्रजाति की समष्टि के स्थायित्व का संबंध जनन से होता है। कोई भी प्रजाति है उसकी समष्टि का डायरेक्ट लिंक होता है किससे, जनन से। उदाहरण के लिए यदि एक समष्टि अपने निकेत के अनुकूल है तथा निकेत में कुछ उग्र परिवर्तन आते हैं, ये उदाहरण है कि क्यों ज़रूरी है, ये बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, इससे आपको समझ में आ जाएगा कि भाई क्यों ज़रूरी है। मान लो आपकी एक, आपको आदत है कहीं पर भी रहने की, आप कहीं चीज़ कहीं पे भी रहने के अनुकूल हो चुके हो आप, तो वहाँ पे कोई उग्र परिवर्तन, मान लीजिए आप ये जैसे मछली है, ठीक है, मछली पानी में रहती है, अगर मैं उसको बाहर निकाल दूँ तो वो मर जाती है, है ना। तो मैंने क्या कर दिया, उसकी जो वो किसके अनुकूल है, पानी के अनुकूल, पानी में रहने के ही अनुकूल है। उसका जो, उसके जो शरीर है या जो उसकी बनावट है, जो उसके स्ट्रक्चर है बॉडी का, सब कुछ है, वो किसके अनुकूल है, पानी में रहने के ही अनुकूल है। अगर मैं उसको बाहर निकालूंगी, परिवर्तन करूंगी किसी भी तरह का, तो क्या हो जाएगी, वो मर जाएगी, है ना। तो इस तरीके से क्या होता है कि हमें क्या होता है, जितने भी मनुष्य हैं, जीव जंतु हैं, पेड़ पौधे कोई भी है, तो वो क्या होते हैं, समष्टि अपने निकेत के अनुकूल होती है। तो अगर हम उसमें कोई भी परिवर्तन करते हैं तो ऐसी अवस्था में समष्टि का समूल विनाश भी संभव है, है ना। अगर मान लीजिए कि हम हैं, मनुष्य हैं, हमारी आद, हम अगर हम अनुकूल होते कि भाई हम सिर्फ गर्मी में ही रह सकते हैं और सर्दियों में तो फिर हमारा विनाश हो जाता, तो हम क्या करते हैं, उसके हमारी कुछ ऐसा होता है, ये तो मैं अपना उदाहरण दे रही हूँ, जो मनुष्य है वो तो सबसे ताकतवर माना जाता है क्योंकि वो तो हर जैस, जैसी भी सिचुएशन होती है वो उसके अनुकूल ढल सकता है, ठीक है, अपने आप में बदलाव वो ला सकता है। तो मनुष्य तो कर सकता है, लेकिन कुछ जीव जंतु होते हैं जो बहुत, जैसे बैक्टीरिया है, यहाँ पे उदाहरण आपको दिया है, वो क्या होते हैं, बिल्कुल गर्मी में रह सकते हैं, लेकिन अगर वो मान लीजिए इतनी ज़्यादा, मतलब मॉडरेट गर्मी, ज़्यादा गर्मी नहीं कि बिल्कुल ही वो हो गया, अगर बहुत ज़्यादा गर्मी होगी तो सब मर जाएंगे, वो सब मर जाएंगे तो उनकी तो जो प्रजाति है, स्पीशीज़ है, वो ख़त्म हो जाएगी। तो इस कारण विभिन्नता, कुछ उसमें ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो अलग होते हैं, जो उसको भी झेल सकते हैं, ठीक है, इसलिए विभिन्नता ज़रूरी है। अगर सब एक जैसे हो जाएंगे, हम भी मछलियों जैसे हो जाते कि हम भी पानी में रह सकते हैं, तो बाहर आते ही मर जाएंगे। तो मान लीजिए कभी सूखा पड़ जाता तो हमारा तो जो वो है ख़त्म हो जाती है हमारी प्रजाति। तो इसी तरीके, इसलिए ये विभिन्नता जो अलग है, जो बदलाव है, ये ज़रूरी है। तो देखो यदि समष्टि के जीवों में कुछ विभिन्नता होंगी तो उनके जीवित रहने की कुछ संभावना होगी कि भाई अगर बारिश आ गई, पानी आ गया, कुछ भी हो गया तो हम उसमें भी जी सकें, तो इसलिए विभिन्नता ज़रूरी है। अतः यदि शीतेषण जल में पाए जाने वाले जीवाणुओं की कोई समष्टि है तथा वैश्विक उष्णीकरण के कारण जल का ताप बढ़ जाता है, मान लीजिए पानी में जो रहते हैं बैक्टीरिया, हमारे जो जंतु रहते हैं, जीवाणु हैं जो, और अगर वो तापमान बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और वो पानी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है तो क्या हो जाएगा, अधिकतर जीवाणु क्या हो जाएंगे, व्यष्टि मर जाएंगे। लेकिन कुछ ऐसे भी उष्ण प्रतिरोधी क्षमता वाले, जो उष्ण को, जो हीट गर्मी है उसको भी क्या कर सकते हैं, उसको भी झेल सकते हैं, ऐसे वाले जीवाणु भी कुछ मिल जाएंगे, कुछ परिवर्तन ही जीवित रहे तो वही क्या होंगे, जीवित रहेंगे। तो इससे क्या होगा, अब वो जीवित रहेंगे तो वो आगे वृद्धि करते रहेंगे और जनन कर सकते हैं और आगे और भी जीवाणु पैदा कर सकते हैं, तो उनकी जो जाति है, प्रजाति है वो बनी रहेगी। इसलिए विभिन्नता बहुत ज़रूरी है। अतः विभिन्नता स्पीशीज की उत्तर जीविता बनाए रखने में उपयोगी है। ठीक है, अब देखो ये तो हो गई हमारी वर्कशीट। अब हम चलते हैं हमारे प्रश्न उत्तर पे। पाँच में छह प्रश्न उत्तर दिए गए हैं। पहला प्रश्न है, उस जैव प्रक्रिया का नाम लिखिए जो यह सुनिश्चित करता है कि पौधे या जंतु पृथ्वी से लुप्त नहीं होंगे। तो ये आपको लिखना है उत्तर नंबर एक में। ये है उत्तर, प्रजनन जैव प्रक्रिया यह सुनिश्चित करता है कि पौधे या जंतु पृथ्वी से लुप्त नहीं होंगे। कौन करता है? प्रजनन। ठीक है, तो जैव प्रक्रिया जनन भी लिख सकते हो यहाँ पे। ठीक है, तो ये हो गया उत्तर नंबर एक। अब चलते हैं उत्तर नंबर दो पे। उत्तर दो है, जनन प्रक्रिया में डीएनए प्रतिकृति बनाने का क्या महत्व है, ये आपको बताना है। तो लिखोगे उत्तर में डीएनए की प्रतिकृति बनाने की प्रक्रिया में कुछ विभिन्नता आती है जो जैव विकास का आधार है, और जन्म के दौरान डीएनए प्रतिकृति का जीव शारीरिक संरचना एवं डिजाइन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, जो जीवों के विशिष्ट स्थान में रहने की योग्य योग्य बनाती है। ठीक है, ये हो गया प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर तीन है, स्पीशीज में उत्तरजीविता के लिए विभिन्नता क्यों लाभदायक है? तो लिखोगे, जीवों में विभिन्नता उनकी स्पीशीज की समष्टि को स्थायित्व प्रदान करता है। कोई भी एक समष्टि अपने निकेत के प्रति अनुकूलित होते हैं, परंतु विषम परिस्थिति में जब कोई निकेत उनके अनुकूल नहीं रह जाता तब यही विभिन्नता समष्टि के मूल निवास से बचाता है। अतः विभिन्नता सृष्टि के उत्तरजीविता बचाए बनाए रखने के लिए लाभदायक है। जो भी मैंने आपको बताया कि विभिन्नताएं होनी जरूरी है। मान लीजिए सारे के सारे किसी में भी योग्यता नहीं होती, किसी में भी क्षमता नहीं होती गर्मी को झेलने की, तो सारे मर जाते और उनकी प्रजाति खत्म हो जाती। इसलिए कुछ ऐसे होते हैं, ऐसी विभिन्नताएं होती हैं, कुछ में ऐसी क्षमताएं होती हैं जो उसको भी झेल सके और अपना जो अपनी स्पीसीज है उसको बचाए रखते हैं। ठीक है, ये आपको लिखना है। तो ये देखो, ये है आपका उत्तर नंबर तीन। ठीक है, उसके बाद है उत्तर नंबर चार, जनन तथा उसके प्रकारों को परिभाषित कीजिए। तो ये आप लिखोगे उत्तर नंबर चार में, जनन क्या होता है? जैव प्रक्रिया जिसके द्वारा एक जीव अपने जैसी नई जीव का निर्माण करता है, वो क्या होता है? जनन। यह दो प्रकार के होते हैं, कौन से कौन से? अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन। अलैंगिक जनन कौन से होते हैं? जो केवल एक जनक की संतति को प्रता को उत्पन्न करते हैं, और लैंगिक जनन क्या होते हैं? जो दो जनकों से संतति उत्पन्न करते हैं। ठीक है, ये हो गया आपका उत्तर नंबर चार। अब हम चलते हैं हमारे उत्तर नंबर पाँच पे। ये आपको लिख लेना है, ठीक है, हम दिखा देती हूँ मैं उत्तर नंबर चार। फिर आपका पांचवा प्रश्न, यदि एक जीव युग्मक के संयोजन के बिना जनन करता है तो इस जीव द्वारा प्रदर्शित किए जाने वाला जनन किस प्रकार का होता है? तो मैंने आपको बताए थे अलैंगिक जनन और लैंगिक। अलैंगिक में क्या होता है? जो ये होता है युग्मकों का संगम नहीं होता, तो ये अलैंगिक जनन इसका उत्तर आएगा, ठीक है। उत्तर नंबर पाँच। फिर चलते हैं उत्तर नंबर छः पे, हमारा आखिरी प्रश्न, कोशिका के केंद्रक में प्रोटीन संश्लेषण का मुख्य स्रोत क्या है? ये मैंने बताया था प्रोटीन संश्लेषण कहाँ पे होता है, ये डीएनए की मदद से होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा उत्तर नंबर छः का आंसर डीएनए। तो ये छह प्रश्न आज आपकी वर्कशीट में आपको दिए गए थे। आई होप अच्छे से आपको छह प्रश्न समझ में आ गए हैं। पूरी वर्कशीट में कोई भी डाउट है पूरी वर्कशीट में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you and have a great day.